Spotlight कार्यक्रम में दर्शकों आपका स्वागत है और मैं हूं harish chopda। जीवन में सफलता के लिए कोई शॉर्टकट नहीं होता। जीवन में कोई भी व्यक्तित्व तब सफल होता है जब वो संघर्ष करता है, और संघर्ष भी एक सतत चलने वाली, एक निरंतर चलने वाली क्रिया है। अगर संघर्ष के साथ साथ जज्बा हो, जुनून हो, मेहनत हो, तो वो आदमी सफलतम कहलाता है। जीवन में ऐसे ही सफलतम एक ऐसा व्यक्तित्व जो शिक्षा के क्षेत्र से जुड़ा हुआ हो और कई स्कूलों का संचालन करता हो। आज हम इस बात पर चर्चा करेंगे श्री वीपी टंडन जी से। टंडन जी, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
टंडन जी, आप education के फील्ड में बहुत बड़ा नाम है, यानी कि ये आपको शिक्षाविद अगर कहा जाए तो कोई कम नहीं होगा। कोई 28 वर्षों से आप बच्चों को शिक्षा दे रहे हैं और कई संस्थाओं का संचालन कर रहे हैं, जिनमें नामी गिरामी शिक्षण संस्थाएं भी हैं। तो पहले हमें अपने जीवन के बारे में बताइए कि आपका बचपन से कैसा रुझान रहा, कैसे आपकी आप शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े कैसे?
देखिए, मैं तो सबसे ज़्यादा अपने आप को गौरवशाली समझूंगा कि जब मैंने जन्म लिया, आंखें खोली तो एक शिक्षित परिवार में मैंने जन्म लिया। मेरे मदर फादर दोनों लेक्चरार थे और वो मेरठ कॉलेज में लेक्चरार थे और उन्होंने, उनको मैंने संघर्ष करते हुए देखा।
जी।
वो खुद भी हम लोगों को, हम छोटे-छोटे थे, दो तीन बहन भाई, हमें भी पालते थे और साथ में अपने दायित्व को भी पूरा करते थे। अपना जो कार्य है शिक्षा का उसको सुचारू रूप से करते थे और इसी वजह से वो संस्कार हम में आए। जब वो 70 में हमारे फादर साहब का दिल्ली में as a lecturer government school में हमारा उनका सिलेक्शन हुआ, तो हमारी मदर ने एक बहुत छोटा सा शिक्षा का पौधा लगाया उत्तम नगर और जनकपुरी जब स्टार्ट हो रही थी, तो उसी आ, को वो बढ़ाते रहे।
जी। जी।
हमारे फादर और मदर दोनों, दोनों ने बहुत संघर्ष किया। कहाँ कहीं वो एक बहुत ईमानदारी से गवर्नमेंट में अपनी सर्विस भी करते थे और सुबह हमारी माताजी का भी साथ देते थे और ऐसे बच्चों को पढ़ाया। हमने देखा जहाँ पर उत्तम नगर में जो रीसेटलमेंट कॉलोनी थी हमारी, उनके गरीब बच्चों को पढ़ाया बहुत कम फीस में, और वही चीज़ें, वही संस्कार, उनकी हेल्प करना पेरेंट्स की, वही संस्कार अब जो है हमें देखने को मिले, वही संस्कार हम में हैं। और हम भी कोशिश करते हैं कि जितने मर्जी बड़े हमारे स्कूल हैं, नामी गिरामी हैं, लेकिन उसमें जो हमारे पेरेंट्स हैं, जो लोअर मिडिल क्लास, लोअर क्लास के, उनको हम हर तरह से हेल्प करें, उनके बच्चों को कोई शिक्षा का अभाव ना हो और अगर वो हमारे स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं तो वो भी पढ़ा सकें। उनके लिए हमने कुछ नियम रखे हुए हैं जिसकी वजह से हमारे यहाँ हर तरह का बच्चा आता है, सबको शिक्षा का समान अधिकार है हमारे स्कूल में।
टंडन जी, जो पौधा आपकी माता जी ने लगाया था वो अब वट वृक्ष का रूप ले चुका है।
जी।
आपकी कितनी संस्थाएं हैं और कहाँ कहाँ का है?
देखिए, संस्थाएं हमारी वेस्ट और साउथ वेस्ट दिल्ली में भी हैं और एनसीआर में गुड़गांवा और नोएडा में भी हैं। सबसे पहला जो पौधा लगा था जो हमारे मदर द्वारा संचालित हुआ वो उत्तम नगर से हमने स्टार्ट किया था और वहाँ से फिर बढ़ता हुआ जहाँ जहाँ भी शिक्षा का हमें अभाव लगा, हमारे फादर बड़े विजनरी थे, बहुत दूरदर्शी थे। उन्होंने उसके बाद मोहन गार्डन एक ऐसी कॉलोनी जहाँ पर अनऑथराइज कॉलोनी थी, वहाँ भी स्कूल खोला और वहाँ भी शिक्षा के क्षेत्र में वो school Kamal model school Mohan garden आज दिल्ली में एक अपना अलग स्थान रखता है। बहुत lower middle class, lower class के गरीब तबके के बच्चे भी उन स्कूलों में पढ़कर आईएएस, आईपीएस बन रहे हैं और ये सब जो चीज़ें हैं वो हमें अपने पेरेंट्स से आई।
टंडन जी, आप बहुत सारे शिक्षण संस्थाओं का संचालन करते हैं। एक संस्थान शैक्षणिक दृष्टि से और सांस्कृतिक गतिविधियों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करे, इसके लिए आपने क्या-क्या किया?
देखिए, इसके लिए बहुत डिवोशन, डेडिकेशन चाहिए, जहाँ मैनेजमेंट को चाहिए वहाँ पर टीचर्स को, पेरेंट्स को और बच्चों को। मैं आपको बताता हूँ कि हमारा Vandana international senior secondary school जो सेक्टर 10 द्वारका में है और Kamal model senior secondary school Mohan garden में है, ये लगातार 5 साल तक रिपब्लिक डे परेड में गया गणतंत्र दिवस पर।
जी।
और मुझे बताते हुए बड़ा गर्व हो रहा है कि 2004 में जब हम पहली बार एसेंस ऑफ वाटर, पानी की महत्ता पर कार्यक्रम लेके गए तो पूरी इंडिया में वो प्रोग्राम हमारा थर्ड पोजीशन पर आया, तीसरी मंजिल, तीसरी पोजीशन पर, जो कि एक पहली बार एक कोई प्रोग्राम जाने पर थर्ड पोजीशन आना बहुत बड़ी बात है। लगातार फिर हम जाते रहे और हमारा 2006 में हमने एक राजस्थानी नृत्य पेश किया वहाँ पर हमारे दोनों स्कूलों ने, गोगा पीर, हमेशा हमारी उस पर भी थर्ड पोजीशन आई। लेकिन हमने एक ठान रखा था, हमारी मैनेजमेंट ने, पेरेंट्स ने, बच्चों ने और हमारे टीचर्स ने, कि जब तक हमारी फर्स्ट पोजीशन पूरी इंडिया में नहीं आती हम रिपब्लिक डे परेड में जाना नहीं छोड़ेंगे। और 2008 में तिरंगा साक्षी है, एक देशभक्ति का बहुत जज्बे वाला प्रोग्राम, जिसको कि इतनी तालियां बजी थी उस प्रोग्राम में। वो प्रोग्राम राजपथ पर जब हुआ तो उस प्रोग्राम को पूरी इंडिया में फर्स्ट पोजीशन मिली और उस टाइम के रक्षा मंत्री ए के एंथनी सर ने हमें, बच्चों को और हमें ऑनर किया। और जब हमें थर्ड पोजीशन मिली थी 2006 में, तो उस टाइम के जो रक्षा मंत्री थे, जो भारत रत्न हैं, अब बीच में हमारे नहीं हैं, श्री प्रणब मुखर्जी, उन्होंने हमारा ऑनर किया था।
टंडन जी, कॉमनवेल्थ गेम्स एक बहुत बड़ा भव्य मंच था प्रत्येक के लिए और बड़ी ही कड़ी प्रतिस्पर्धा थी।
जी जी जी
वहाँ भी आपके स्कूल के बच्चों ने उपस्थिति दर्ज कराई।
हाँ बिल्कुल कराई। योगा में गए, ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों में हमारे बच्चे गए स्कूलों के। मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आ, आप चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं, अगर मन में जज्बा हो और हमारे जो लोग हैं हार्ड वर्क करें, हमारे पेरेंट्स हमारा साथ दें, पेरेंट्स ने हमारा साथ दिया, बच्चों ने बहुत हार्ड वर्क किया और टीचर्स लगे रहे। हम लोग रात भर जाके, हम जब रिहर्सल पे जाते थे रिपब्लिक डे परेड में, तो मैं और मैडम वंदना टंडन जी, आजकल वो गवर्निंग बॉडी की मेंबर भी है, हमारी मिसेस प्रिंसिपल हैं एक स्कूल की, कमल मॉडल की, हम लोग चार बजे से लगातार उठकर राजपथ पर साढ़े छः सात बजे पहुंचना, वहाँ पर प्रैक्टिस कराना बच्चों की, फिर उनको वापस लाना। एक कड़ी मेहनत की ज़रूरत है कोई भी हाइट को छूने के लिए। तो वो चीज़ें अगर हम सब में होंगी तो सफलता निश्चित मिलेगी, मेरा मानना है।
अच्छा टंडन जी, जब एक तो बहुत आप किसी भी महानगर में स्कूल शिक्षा संस्थाएं चल रही हैं, अनाधिकृत कॉलोनी में एक स्कूल स्थापित करना और उसे सफलतम रूप देना, इन दोनों में क्या अंतर है?
देखिए, मुझे तो याद आता है जब हमने 93 में आ, मोहन गार्डन में हमारे फादर साहब ने नींव रखी kamal model senior secondary school की, तो सड़कें भी नहीं थी। हमें मेन जिस दिन हमारी नींव थी उस दिन बारिश हो रही थी, जो लोग पहुँचे वो मेन रोड नजफगढ़ रोड पर अपने स्कूटर खड़े करके डेढ़ किलोमीटर अंदर पैदल आए। और लेकिन जैसे ही वो 94 में स्कूल स्टार्ट हुआ, लोगों को लगा कि एक अच्छा स्कूल इस एरिया में आ गया। धीरे धीरे वहाँ पर इतनी पॉपुलेशन हो गई कि अब वहाँ पर लाखों में है और धीरे धीरे छः सात दस साल में अब सारी सुविधाएं भी वहाँ पर है। तो अनऑथराइज एरिया में स्कूल चलाना बहुत बड़ा डिफ़िकल्ट टास्क है, लेकिन अगर आपको आ, आ, लगता है कि आपको सेवा करनी है तो ऐसी जगहों पर ही सेवा होती है।
अच्छा, राइट टू education, शिक्षा का, का अधिकार, सरकार ने इसे बड़े भव्य स्तर पर इसका प्रचारित भी किया और इसके लिए राज्य सरकारें भी धन देती हैं शिक्षा के लिए, केंद्र सरकार भी देती है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं जो साक्षरता की ओर बढ़ना चाहिए जिस ढंग से ग्रामीण क्षेत्रों में कहीं ना कहीं लोग आज भी जागरूक नहीं हैं, तो लोगों को शिक्षा के प्रति जागरूक करने के लिए क्या एक राष्ट्रव्यापी अभियान की जरूरत है?
देखिए, बिल्कुल ज़रूरत है, लेकिन अभी जो शिक्षा नीति आई है, अभी जो आ, केंद्र ने जो नई शिक्षा नीति लाई है, उससे बहुत अमूल अमूलभूत परिवर्तन होगा, क्योंकि इस शिक्षा नीति में आप देखेंगे कि बच्चे की ग्रोथ को बढ़ाने का काम किया जाएगा, क्योंकि इस तरह के उसमें चीज़ें आई हैं जो उस नीति के हिसाब से बच्चों को और सर्व सर्वांगीण विकास की तरफ ले जाएगी। तो और मुझे तो लगता है कि अब धीरे धीरे पेरेंट्स और हमारे चाहे देहात के पेरेंट्स हों, अनऑथराइज एरिया के पेरेंट्स हों, चाहे दो रोटी वो कम खा लेंगे, लेकिन कोशिश करेंगे शिक्षा उनको अच्छी मिले उनके बच्चों को, जिससे उनके बच्चों का कैरियर बने।
अच्छा, नई शिक्षा नीति में एक बहुत बड़ी प्राथमिक बात है कि प्राइमरी education जो है वो मातृभाषा में मिलेगी, क्योंकि हम लोग उस वातावरण में पले हैं जहाँ एक एबीसी पढ़ना यानी कि फर्स्ट क्लास एबीसी पढ़ना एक बड़ा पेरेंट्स के लिए बड़ा गौरव का विषय होता था कि हमारा बेटा या बच्ची एक अंग्रेजी स्कूल में पढ़ रही है। जो मातृभाषा में जो प्राइमरी education देने की बात है उस उसको आप किस दृष्टि से देखते हैं?
देखिए, अच्छी बात है, अपनी मातृभाषा का तो ज्ञान होना चाहिए, लेकिन हम ये भी नहीं नकार पाएंगे कि इंग्लिश क्योंकि पूरे दुनिया की एक लैंग्वेज है, भाषा है, तो पेरेंट्स कहीं ना कहीं उस पर भी जो है ज़रूर फोकस रखता है कि मेरे बच्चे को इंग्लिश कन्वर्सेशन, इंग्लिश स्पीकिंग आनी चाहिए।
जी।
और मातृभाषा तो ये बहुत अच्छी बात है कि हमें अपनी मातृभाषा पर गौरव होना चाहिए और ये जो सरकार ने किया है बहुत अच्छा किया।
टंडन जी, एक बात, एक परसेप्शन ऐसी बन गई है देश में जिसके लिए बार बार चर्चा की जाती है कि जो प्राइवेट स्कूल शिक्षा का निजीकरण हुआ तब से अमीर और गरीब के बीच में एक खाई जो है वो पड़ती गई। प्राइवेट स्कूलों की फीस ज़्यादा है ये कहा जा रहा है, हालांकि सुविधाएं वहाँ भी, ये इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता था कि निजी स्कूल जो है वो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देते हैं और सरकारी स्कूलों का, का स्तर अभी और भी सुधारा जाना बाकी है। इस खाई को दूर करने के लिए क्या एक बड़ा कदम होना चाहिए?
देखिए, सरकारें कोशिश तो कर रही हैं कि जैसे अभी जितने भी शिक्षण संस्थाएं हैं वहाँ पर 25 परसेंट ई डब्ल्यू एस का कोटा होता है।
जी।
उसमें एक बहुत गौरव की बात है सभी पेरेंट्स के लिए कि चाहे वो गरीब का बच्चा हो, चाहे वो अमीर का बच्चा हो, मिडिल क्लास हो, अगर ई डब्ल्यू एस का बच्चा है तो वो भी उसी क्लास में पढ़ेगा। तो एक समान शिक्षा की तरफ हमारा देश बढ़ रहा है। और जहाँ तक गवर्नमेंट स्कूलों की बात है, वहाँ भी अब गुणवत्ता पे बड़ा ध्यान दिया जा रहा है। मैं देख रहा हूँ कई सालों से कि अब पेरेंट्स बहुत जागरूक है, चाहे वो गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों के पेरेंट्स हो या पब्लिक स्कूल के, जहाँ भी उनको कमी लगती है वो ज़रूर पॉइंट आउट करते हैं और आ, करना भी चाहिए, क्योंकि बच्चों का भविष्य और कैरियर जो है उन्होंने सौंपा हुआ है स्कूल स्कूलों को। तो मैं तो चाहूँगा कि पेरेंट्स को बहुत जागरूक होना चाहिए इस कार्य के लिए।
देखिए, राज्य सरकारों में अपने अपने शिक्षा बोर्ड है, अलग अलग पाठ्यक्रम है। एक समान अगर पाठ्यक्रम की बात करें तो क्या ये अच्छी अवधारणा है?
देखिए, बड़ा ये विषय बड़ा लंबा चर्चा का विषय है और इस पे कई चीज़ों को एक साथ करने के लिए बहुत सारी कठिनाइयाँ बीच में आएंगी।
आएंगी।
हाँ, अगर ये हो जाए तो सबसे अच्छा है, लेकिन मुझे लगता नहीं कि इस तरह की चीज़ें हो पाएंगी, क्योंकि हमारे देश जो है विभिन्न भाषाओं, विभिन्न धर्म उसमें है, विभिन्न चीज़ें हैं, तो उसमें एक समान जो चीज़ें हैं आने में टाइम लगेगा।
टंडन जी, आप जो प्राइवेट स्कूलों की संस्था है उसके आप वाइस उपाध्यक्ष भी हैं, तो आपकी वहाँ क्या भूमिका है?
देखिए, मैं दिल्ली में जो action committee unaided private school है, रिकॉग्नाइज स्कूल, उस संस्था का मैं वाइस प्रेसिडेंट हूँ। हमारी संस्था जो है वो करीब अम्ब्रेला हमारी संस्था है, पूरे जो दिल्ली के छोटे बड़े स्कूल हैं उसकी हेड संस्था है और वो हर चीज़ का वो ध्यान रखती है, चाहे स्कूलों की एक्टिविटी का हो, उनकी गुणवत्ता का हो और पेरेंट्स की प्रॉब्लम का हो और स्कूलों के अधिकारों का हो, सबकी वो सबका ध्यान रखती है वो संस्था। और आ, कोई भी ऐसी समस्या आती है तो उस संस्था के माध्यम से हम सरकार से दूर कराने का प्रयास करते हैं।
टंडन जी, आपको शिक्षा में योगदान के लिए वैदेही सरस्वती सम्मान से आपको सम्मानित किया गया और भी समाज के बहुत सारे पुरस्कार आपको मिल रहे हैं, तो एक सम्मान पाकर कैसा महसूस होता है आपको?
देखिए, बड़ा अच्छा लगता है कि कोई अगर मेहनत करे और उसको रिकॉग्निशन मिले, उसका बड़ा एक अपने आप में एक बहुत बड़ा उस मोटिवेशन मिलता है और भी उस मोटिवेशन से और आगे उत्साह बढ़ता है कि और कार्य बढ़ चढ़ के किए जाएं समाज के लिए।
तो दर्शकों, अब समय हो गया है एक छोटा सा ब्रेक लेने का, जाइएगा नहीं, ब्रेक के बाद टंडन जी से बातचीत जारी रहेगी।
निर्माता निर्देशक jaysingh katariya द्वारा प्रस्तुत कार्यक्रम Spotlight प्रत्येक रविवार रात्रि साढ़े नौ बजे सिर्फ Santvani Channel पर।
Welcome back दोस्तों। टंडन जी, स्कूलों में शिक्षा का तो बेसिक कार्यक्रम होता ही है education सिस्टम में, उसके अलावा सांस्कृतिक गतिविधियां भी होती हैं, खेल गतिविधियां भी होती हैं। आज जिस तरह से नई नई प्रौद्योगिकी आई है और एक डिजिटल इंडिया का रूप हम देने जा रहे हैं भारत में और डिजिटल गतिविधियां, तो नए नए क्या प्रयास किए जा रहे हैं इसके लिए?
देखिए, जो हमारे ट्रेडिशनल गेम्स है वो तो सारे होते ही हैं स्कूलों में।
जी।
योगा भी होता है, स्केटिंग भी होती है, फुटबॉल, क्रिकेट, चेस, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, इसके अलावा जो IT में है जो उसके कंपटीशन होते हैं, हमारा जो निबंध प्रतियोगिता, एसे कंपटीशन, डिबेट, ये मतलब कोशिश ये की जाती है कि बच्चों को हर तरह के कंपटीशन में पार्टिसिपेट कराया जाए, उसकी जो कैपेबिलिटी है उसके हिसाब से उसको पार्टिसिपेट कराया जाए। और हमारी तो कोशिश है दिल्ली में किसी भी स्कूल में अगर कोई कंपटीशन होता है इंटर स्कूल, तो हम तो चाहते हैं कि हमारे बच्चे उसमें पार्टिसिपेट करें, जिससे उनकी प्रतिभा जो है वो निखर कर आए।
जी।
तो हम इसके लिए तो हम हमेशा प्रयासरत रहते हैं कि साइंस एग्जीबिशन होती है, साइंस फेयर होती हैं स्कूलों में, तो बच्चों को मल्टीपल हम चीज़ों को मुहैया कराते हैं, जिससे बच्चे जो हैं जब भी कहीं आ, स्कूल छोड़कर कॉलेज जाएं तो उनका टैलेंट दिखाई दे अलग से कि वो किस स्कूल से बच्चा पढ़ा है।
अच्छा, बच्चों की जहाँ तक प्रतिभा के चयन का सवाल है, पेरेंट्स कई बार ऐसा होता है पेरेंट्स बहुत ज़्यादा दबाव डालते हैं कि नहीं तुम्हें इंजीनियर बनना है, तुम्हें मेडिकल लाइन में जाना है, बहुत ज़्यादा प्रेशर, और बच्चे की रुचि उसमें नहीं होती। तो प्रतिभाओं की पहचान के लिए कि कौन सा इसमें गुण है, ये किस विषय में आगे बढ़ सकता है, इसकी पहचान करने का कोई मापदंड क्या है?
देखिए, हमारे पास काउंसलर हैं, हमारे पास स्पेशल एजुकेटर हैं। हम बच्चों को, पेरेंट्स को सेमिनार के माध्यम से बताते हैं कि आप ये ये चीज़ों को आप आगे एडॉप्ट कर सकते हैं, जिस पे जिसकी जो रुचि है उसके हिसाब से। कैरियर फेयर लगते हैं हमारे यहाँ, उस पर पेरेंट्स को बताया जाता है कि भाई आपका बच्चा इस फील्ड में भी जा सकता है, ये स्ट्रीम लेके, ये स्ट्रीम लेके इस फील्ड में भी जा सकता है, लेकिन उसकी रुचि का ध्यान रखना चाहिए बच्चे की, क्योंकि यही नहीं कि सबने एमबीबीएस करनी है, सबने इंजीनियर बनना है।
जी।
आजकल बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी ब्रांचेज हैं जिसमें बच्चे हमारे आगे जाके सक्सेस हो सकते हैं।
अच्छा, एक शिक्षा में एक बड़ा ही एक देखी जाती है कि कोई कोई दौर था जब लोग बीए अपने आप को करके बड़ा सम्मानित महसूस करते हैं, गौरवान्वित महसूस करते थे, फिर उसके बाद कॉमर्स की लाइन आई, इंजीनियर आए, सब आए, लेकिन जो प्रतिभाओं का पलायन होता है देश से बाहर, क्या उसके लिए ये बात कही जानी चाहिए कि देश में बेरोजगारी की स्थिति है या एक उनमें अलग ही जिज्ञासा है बाहर जाने की?
देखिए जी, इस पर दोनों ही चीज़ें हैं।
जी।
मैं मैक्सिमम तो जो बच्चे बाहर जाने की कोशिश करते हैं वो ये चाहते हैं कि हमें फ़ॉरेन में ढंग से एक पीसफुल एटमॉस्फेयर पर में हमें जॉब करने का मौका मिले और उस पर हमें जो गेन होता है उनको वो भी ज़्यादा होता है। जहाँ तक इंडिया की बात है, मेरा तो मानना है कि प्रतिभाओं को जो हमारे देश की बच्चे हैं, जो अच्छे प्रतिभाएं हैं, उनको देश में ही रुकना चाहिए, देश की सेवा करनी चाहिए और सरकारों को भी चाहिए कि उन प्रतिभाओं के हिसाब से उनका सम्मान होना चाहिए उन बच्चों का।
टंडन जी, शिक्षा एक तरह से समाज सेवा ही है, लेकिन कई बार देखने को मिलता है कि ये जो education है आज के दौर में विशुद्ध व्यावसायिक हो गई है। तो इस परसेप्शन को दूर करने के लिए, हालांकि स्कूल बहुत से सामाजिक सरोकारों से भी जुड़े हुए हैं, जैसे आपके स्कूल ने जब सुनामी आया तो फंड दो लाख इकट्ठा करके दिया, और भी आप ऐसे काम करते रहते हैं।
हाँ, देखिए, मैं तो मानता हूँ कि स्कूल एक सामाजिक संस्था है, एक उसको एक चैरिटेबल वे से ही चलाना चाहिए। हाँ, अगर प्रोग्रेस के लिए स्कूल को बढ़ाना है, उसकी बिल्डिंग बनानी है, एक्सटेंड करनी है, तो उसमें वो पैसा लगना चाहिए। और आ, जो ज़रूरतमंद पेरेंट्स हैं और वो चाहते हैं कि मेरा बच्चा स्कूल में इसमें पढ़े, तो उनकी मदद करनी चाहिए। स्कूल का, उसकी मैनेजमेंट का, सोसाइटीज़ का ये ध्येय होना चाहिए।
आपने तो गरीब बच्चों के लिए निःशुल्क किताबों की भी व्यवस्था करते हैं, आप उनकी फ़ीस भी माफ़ करते हैं या कम भी करते हैं, तो आपको कितना कितना लगता है कि ये काम और भी ज़्यादा व्यापक स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर पर होना चाहिए?
देखिए, बिल्कुल होना चाहिए। जो अभी कोविड चल रहा है, इसमें जहाँ पर मजबूर पेरेंट्स हैं जिनकी सर्विस छूटी हुई है या कम सैलरी पर उनको दोबारा रखा जा रहा है, तो उनको एडजस्टमेंट करनी चाहिए स्कूल्स को, और उनकी जो पेमेंट है उस पर रियायत भी करनी चाहिए, जिससे ये जो संकट वाला दौर है वो निकल जाए। और हमेशा जो स्कूलों का जो रवैया होना चाहिए वो एक ऐसा सॉफ्ट रवैया होना चाहिए जिस पे उनको लगे कि हमें ये काम कर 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 आत्मा को हमारे बहुत अच्छा लग रहा है। क्योंकि हर तरह का पेरेंट्स है, हर तरह का, कई बार क्या होता है, मैंने देखा है कि एकदम कोई ऐसी ट्रेजिडी आ जाती है, किसी का एकदम फादर एक्सपायर हो गए, अब कमाने वाला कोई नहीं है। जब वो पेरेंट्स, उनकी मदर आती है बच्चों के साथ हमारे पास, तो हम उस टाइम उसको निःशुल्क कोशिश करते हैं कि उसकी फ़ीस निःशुल्क कर दे, उसको पढ़ाएं, जिससे कि उसको ये ना लगे कि मेरे अगर घर पे कोई रोज़गार वाला नहीं रहा तो मेरे बच्चों का क्या होगा। तो हम कोशिश पूरी ये करते हैं, हमारी संस्थाएं हमारी संस्थाएं भी करती हैं और कहीं और स्कूल भी करते हैं। एक ह्यूमन वो रखना चाहिए, रवैया रखना चाहिए कि आपको एक मानवता के साथ भी काम करना चाहिए स्कूलों में।
अच्छा टंडन जी, अब एक सबसे बड़ा सवाल आ गया है कि कोरोना काल महामारी के दौरान शिक्षण संस्थाएं बंद हैं, अब वर्चुअल शिक्षा का इंतज़ाम किया जा रहा है, बच्चे मोबाइल पे, लैपटॉप पे, घरों पे वर्चुअल क्लासेस ले रहे हैं। क्या education, क्या ये जो इतना बड़ा गैप, इतनी बड़ी मतलब संकट आया है, उसमें से शिक्षा की भरपाई कैसे होगी? और स्कूलों को आर्थिक संकट का जो सामना करना पड़ा, अब देखिए स्कूल की ऑपरेटिंग में, स्कूल में स्कूल की मेंटेनेंस है, स्कूल में सब कुछ है, स्कूल के रख रखाव भी है, ये सारी चीज़ें तो अब जहाँ तक शिक्षकों के वेतन का सवाल है वो भी मानवीय दृष्टिकोण से दे दिया देना पड़ रहा है, तो खर्चे तो कम हुए नहीं, तो कैसे आगे, अभी तक स्कूल दिल्ली में स्कूल खुलने के भी कोई, क्योंकि अभिभावक भी नहीं चाहते।
देखिए, मैं आपको बताऊं, क्योंकि मैं तो स-, इस एक इतनी बड़ी संस्था से जुड़ा हूँ एज ए वाइस प्रेसिडेंट। मैंने देखा है कि हमारे जितने भी दिल्ली के प्ले स्कूल हैं लगभग बंद हैं, और बहुत, और जो भी अनऑथराइज में या ऑथराइज में एट तक के स्कूल हैं वो भी बहुत संकट में हैं इस टाइम, क्योंकि आ, इस तरह के स्कूलों में बच्चे ना तो पेरेंट्स फीस जमा करा पा रहे हैं और ना ही वो सर्वाइव कर पा रहे हैं।
जी।
तो एक संकट तो स्कूलों के लिए भी बहुत है। और देखिए, मैं तो ईश्वर से प्रार्थना करूँगा कि जल्दी से ये सब चीज़ें ठीक हों, रिवाइव हों और फिर से बच्चे चहल पहल करें स्कूलों में आकर, आके शिक्षा ग्रहण करें।
टंडन जी से बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन अब वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। जाइएगा नहीं, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
निर्माता निर्देशक jaysingh katariya द्वारा प्रस्तुत कार्यक्रम Spotlight प्रत्येक रविवार रात्रि साढ़े नौ बजे सिर्फ Santvani Channel पर।
Welcome back दोस्तों। टंडन जी, इस वर्ष जो अयोध्या में रामलीला का मंचन किया गया, वो पहली बार वर्चुअल रामलीला जिसे आप कह लीजिए या ऑनलाइन रामलीला कह लीजिए, कि घर बैठे दर्शकों तक भगवान श्री राम का संदेश पहुंचे, ये अपने आप में एक बड़ा अनूठा प्रयास था। आप उसकी जो मंचन की समिति थी उसके आप कार्यकारी अध्यक्ष थे, तो कैसा अयोध्या में अनुभव रहा? क्योंकि अयोध्या में राम मंदिर का शिलान्यास करने के बाद जिस तरह से वहाँ पूरी की पूरा वातावरण राममय हो गया और अयोध्या की सरयू नदी के किनारे कितने दीपोत्सव जलाए गए, कितना भव्य कार्यक्रम हुआ, तो आ, उसके अनुभव हमें बताइए।
देखिए, बड़ा रामलीला का बड़ा अच्छा मंचन हुआ और एक हमें बहुत गौरव हम महसूस करते कि हम जो हमारे आदरणीय यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने 5 अगस्त को श्री राम जन्मभूमि की नींव रखी, उसके बाद ये एक भव्य प्रोग्राम था जो अयोध्या की रामलीला थी और हम अपने आप को इसलिए गौरव हमें महसूस हो रहा है कि हम उसके एक पार्ट थे। मैं लगातार अयोध्या में कई बार गया, हम जुलाई से अयोध्या में गए, हमने वेन्यू सेट किया जहाँ पर रामलीला होनी थी और हमने अ, अ, सरकारों से बातचीत की, यूपी सरकार से, योगी जी ने हमें बहुत सहयोग दिया, उन्होंने वर्चुअल रामलीला की परमिशन दी और जो वो भव्य मंचन हुआ जहाँ दूरदर्शन ने अपने 19 कैमरे लगाकर उस रामलीला को पूरे देश और पूरे विदेशों में, हमारे पूरे संसार में पहुंचाया। लगभग 13 करोड़ लोगों ने उस रामलीला को देखा। एक बहुत अनूठा अनुभव था और मैं ये कहूँगा कि ऐसी पवित्र भूमि पर ऐसा पवित्र कार्य कर कर हमारा जो सोसाइटी है और हमारी हमारी अयोध्या की रामलीला के जो मुख्य संरक्षक हैं प्रवेश साहब Singh Verma ji, member of parliament, हम सबको बड़ा गौरव महसूस हुआ।
अच्छा, इसके अलावा उत्तर प्रदेश सरकार ने कितना सहयोग दिया है इस कार्यक्रम के लिए?
देखिए, पूरा सहयोग दिया, क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार अगर हमें सहयोग ना देती और हमें माननीय आदित्यनाथ योगी जी हमें मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश सरकार सहयोग ना देते, हमारी परमिशन नहीं होती, तो ये इतना बड़ा भव्य मंचन हो ही नहीं सकता था। और फिर योगी जी ने हमें बुलाकर हमारे कार्यों को सराहा और 45 मिनट हमारे साथ वो रहे और हमें हर मेंबर को ऑनर किया उन्होंने उन्होंने हमारा स्वागत किया और इतना हमें हम अभिभूत हुए कि उनके जो उन्होंने मेंबर्स को बहुत धन्यवाद भी दिया और कहा एक आप बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, श्री राम का नाम जन जन तक पहुंचा रहे हैं।
देखिए, परंपरागत रूप से प्रधानमंत्री हमेशा, जब भी कोई प्रधानमंत्री रहा वो लाल किले और की रामलीला में जाता था। इस बार पहली बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है उन्होंने इस परंपरा को तोड़ा और वो पालम की रामलीला में, और आप उस पर मंच पे थे उनके साथ, आपने मंच पर उनके साथ भागीदारी की। तो प्रधानमंत्री के साथ मंच पर बैठना एक अपने आप में गौरव, बड़ी गौरवमय चीज़ है। तब आप कैसा अनुभव रहा आपका?
देखिए, मैं तो कहूँगा ये युग के एक महान नायक हैं हमारे प्रधानमंत्री, और आ, उनका द्वारका की हमारी रामलीला में आना एक ये एक चीज़ को सिद्ध करता है कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री हर चीज़ को देखते हैं। उन्हें लगा कि द्वारका में कई सालों से रामलीला हो रही है और हमने रिक्वेस्ट भेजी हमारे जो सांसद है प्रवेश साहब सिंह वर्मा जी ने, और उन्होंने सारे डेकोरम तोड़कर पहली बार इतिहास में वो, क्योंकि अभी तक आप जैसे आप कह रहे हैं कि लाल किला और रामलीला मैदान, इन जगह पर ही हमारे जो वीआईपी से जाते थे, उन्होंने उस परंपरा को तोड़कर द्वारका में उनका आना, वहाँ के लोग द्वारका वासी और पूरी पश्चिमी दिल्ली बहुत उन्होंने खुशी जाहिर की कि हमारे प्रधानमंत्री हमें आशीर्वाद देने द्वारका आए हैं, और बड़ा अच्छा प्रोग्राम रहा, उन्होंने बड़ा अच्छा बोला और भव्य प्रोग्राम उनकी वजह से और विराट प्रोग्राम बन गया।
मैदान। अब नया वर्ष आने वाला है और उम्मीद है कि कोरोना का संकट जो है वो वायरस का, का संकट का जो चुनौतीपूर्ण हमने जिस ढंग से मुकाबला किया है, मुझे उम्मीद है कि वायरस जो है वो ख़त्म होगा और अब तो वैक्सीन भी आने वाली है लगभग कुछ दिनों में ही। तो नए वर्ष में आपका एजेंडा क्या रहेगा, आप क्या क्या करना चाहेंगे?
देखिए, हम तो कहेंगे सबसे पहले हमारी ईश्वर से ये प्रार्थना है कि सब चीज़ें देश में और सारे संसार में नॉर्मल हो जाएं, नया साल सबके लिए उत्साहपूर्वक रहे। जो ये संकट हम देख रहे हैं, ये संकट से ईश्वर सबको निजात दे, और उसके बाद जब चीज़ें सामने आएंगी तो हम तो अपने तो कोरोना काल में ही इतने हम लोग हमारे आ, हम आ, बैठे नहीं और हमारे को प्रभु ने इतनी शक्ति दी कि हमने इतना बड़ा कार्यक्रम अयोध्या में किया। और हम तो चाहेंगे कि ईश्वर अच्छे कार्य कराता रहे और सब समृद्ध रहें, देश हमारा तरक्की करे और ये जो चीज़ें चल रही हैं वो दूर हों सारी।
तो टंडन जी, आपने बहुत ही बड़े ही बेहतरीन ढंग से अपने जीवन के अनुभव में बताया कि कितना लंबा और कितना कड़ा संघर्ष आपको करना पड़ा और तभी आपको सम्मान, इतना बड़ा सम्मानजनक स्थान मिला है। तो दर्शकों, अब समय हो गया है आपसे अलविदा लेने का। अगले हफ्ते इसी कार्यक्रम में नई शख्सियत के सामने आपके सामने रूबरू होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।